वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
हेलो दोस्तों, आप सारे व्यूवर्स का बहुत बहुत स्वागत है। एक बार फिर से यूकेपीएससी का लेटेस्ट नोटिस आया है, उसमें अपडेटेड कैलेंडर शो किया गया है। डेट नहीं बदली है, 2 जुलाई 2023 को ही यूकेपीएससी अपर का prelims होने वाला है। साल की शुरुआत में भी जो कैलेंडर आया था उसमें बताया गया था कि 2 जुलाई 2000 पीएससी का अपर prelims एग्जाम कंडक्ट होगा। study for civil services के द्वारा लास्ट पेड कोर्स यहाँ पर शुरू किया गया है यूकेपीएससी अपर prelims की तैयारी हेतु। 7 मई 2023 की शाम से शुरू होते हुए आपका 30 जून तक तिरपन दिवस की स्ट्रेटजी हमने यहाँ पर आपकी बनाई है। इसको आप फॉलो करके यूकेपीएससी prelims अभी भी क्लियर कर सकते हैं study for civil services के साथ जुड़ करके। जो भी मेंबर्स इस पेड बैच को ज्वाइन करने में इंटरेस्टेड है वो इन गिवन नंबर्स पर कॉल करके, WhatsApp करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। जो सदस्य हमारे ग्रुप में आ चुके हैं, ये आपका स्ट्रेटजी वीडियो है, इसको आपको पूरा देखना है शुरू से आखिर तक। इसमें महत्वपूर्ण बातें बताई गई हैं यूकेपीएससी के pattern के बारे में, syllabus के बारे में, और ट्रेंड कैसा रहता है, क्वेश्चन पूछे जाने का तरीका क्या होता है, अभी हाल में जो यूकेपीएससी ने पेपर कराए हैं उसमें किस तरीके के सवाल पूछे गए हैं, फैक्चुअल एनालिटिकल किस प्रकार के सवाल आते हैं, क्या अप्रोच यहाँ पर तैयारी के दौरान होनी चाहिए, सब कुछ यहाँ पर बिंदुवार डिस्कस किया जाएगा। आपको बता दिया जाए अभी कोई संभावना परिस्थिति नहीं दिख रही है कि एग्जाम आगे बढ़ेगा, लेकिन अगर एग्जाम एक दो महीने तीन महीने टलता भी है तब भी आपको इस ग्रुप में सपोर्ट मिलता रहेगा। पहला सवाल ये कि क्या इन तिरपन दिनों में तैयारी हो सकती है, तो उत्तर है हाँ, लेकिन इसमें एक टर्म्स एंड कंडीशन अप्लाई है। अगर आप हमारे साथ आए हैं, हमारे स्टडी मटेरियल को पढ़ते हैं तो बिल्कुल तैयारी हो सकती है। हमारे गाइडेंस में इस स्ट्रेटजी वीडियो के हिसाब से स्टडी मटेरियल को पूरा पढ़ते हैं, हमने जो क्विज ग्रुप आपको प्रोवाइड करवाया है उसके सारे क्वेश्चन सॉल्व कर, करते हैं, अगर कर सकते हैं निश्चित तौर पर आप cutoff भी क्लियर कर सकते हैं। लास्ट टाइम कितना cutoff गया था, किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आते हैं, सब भी बताया जा रहा है बिंदुवार। जो लोग हमारे पेड ग्रुप में आ चुके हैं, चाहे आपने फुल पेड ग्रुप लिया हो, चाहे ओनली स्टडी मटेरियल का ग्रुप लिया हो, ये स्ट्रेटजी वीडियो पूरा आप देखिएगा और फिर पेड ग्रुप में स्टडी मटेरियल कैसे देखें वाला वीडियो आपको दे दिया जाएगा। उसमें बता दिया जाएगा किस यूनिट के लिए, किस टॉपिक के लिए कौन कौन सी पीडीएफ है और कौन सी पीडीएफ दी जानी बाकी है। आपको 85% कंटेंट दिया जा चुका है, 15% जो भी बाकी है वो मई एंड तक अपडेट करके ग्रुप में पोस्ट कर दिया जाएगा, जिससे आप लास्ट टाइम एकदम फ्री होकर के रिवीजन कर सकें। PAID QUIZ आपको दिया गया है। PAID QUIZ पहले से हमारा चल रहा है, इस वजह से 2500 प्लस क्वेश्चन उसमें अपलोड हो चुके हैं। करीब हज़ार पंद्रह सौ क्वेश्चन हम लोग और कराएंगे और ये मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन होंगे। लास्ट टाइम 2021 की वैकेंसी का जो prelims जो है अप्रैल मंथ फर्स्ट वीक में 2022 में कंडक्ट हुआ था, उसमें सिर्फ हमारी PAID QUIZ से 45 करीब सवाल आए थे, ठीक है, और पूरे पेपर में से 120 करीब प्रश्न आप हमारे कंटेंट में से कर सकते थे। ऐसा ही हमारा प्रयास है इस बार भी कि अगर पेपर थोड़ा सा एनालिटिकल हो गया, जो संभावना कम दिख रही है, अगर मान लीजिए थोड़ा टफ साइड रहा तो भी हम जो है इतने प्रश्न आप करवा देंगे, और बशर्ते आपने जो है पूरा कंटेंट हमारा जो यूनिट वाइज है वो पढ़ा हो और सारे क्विज के क्वेश्चन, टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन सॉल्व करे हो। uttarakhand pcs के बारे में जिनको कोई जानकारी नहीं है उनको यहाँ पर बेसिक बातें बता देते हैं कि 2023 का जो पेपर होगा किस pattern पे होगा, कितने स्टेजेस होंगे उसमें, कैसे कैसे पेपर होंगे और कैसे आपका फाइनल सिलेक्शन होगा।
ये 2021 का है, लेकिन 2023 में भी कोई बदलाव होने की संभावना इसमें नहीं है। सबसे पहला आपका सामान्य अध्ययन का पेपर होगा, जीएस का जिसको बोलते हैं। इसमें डेढ़ सौ प्रश्न होते हैं, डेढ़ सौ अंक होते हैं, हर प्रश्न एक अंक का होता है, दो घंटे का यहाँ पर आपको समय मिलता है। इसी पर जो है मेरिट बनती है। मेरिट का आशय है कि जो आपकी कट ऑफ लिस्ट निकलती है, जितने लोग एक मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क या फिर कट ऑफ को क्लियर करते हैं, वो फिर mains आपका लिखेंगे। जो भी अलग अलग पोस्ट के लिए सिलेक्ट होंगे, एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए अलग कट ऑफ जाता है, कुछ पोस्ट के लिए अलग जाता है। तो जिन जिन पोस्ट के लिए आप कट ऑफ क्लियर करेंगे फिर आप उनका mains देंगे, मतलब उस पोस्ट के लिए mains लिखेंगे। इस तरीके से होता है। ये G A T test, general aptitude test कहते हैं, कई जगह कई स्टेट पीसेस इसको सी सैट कहते हैं। सेकंड पेपर होता है। ये सौ प्रश्न इसमें होते हैं, अंक डेढ़ सौ होते हैं, समय दो घंटा ही होता है। ये क्वालिफाइंग नेचर का होता है। इसमें आपको न्यूनतम तैंतीस प्रतिशत अंक प्राप्त करना अनिवार्य होता है और ये आहरकारी प्रकृति का होता है। यानी जिस मेरिट की हमने बात की, जो mains के लिए मेरिट बनती है वो सामान्य अध्ययन से बनती है, जीएटी से नहीं। प्री का कट ऑफ क्लियर करने के बाद आप mains लिखेंगे। mains में आपके सात प्रश्न पत्र होते हैं। लैंग्वेज का तीन सौ अंकों का होता है, तीन घंटे का, बाकी तीन तीन घंटे के यहाँ पर छः प्रश्न पत्र बचते हैं। History of India, national movement, society culture का एक, Indian polity, social justice, international relation का एक, तृतीय प्रश्न पत्र पत्र चतुर्थ यहाँ पर भारत और वैश्विक भूगोल का होता है, आर्थिक और सामाजिक विकास का होता है पंचम प्रश्न पत्र, और षष्ठम प्रश्न पत्र होता है सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी का, सामान्य अभिरुचि और आचार शास्त्र यानी कि जनरल एप्टीट्यूड एथिक्स का लास्ट पेपर होता है। इस तरीके से पंद्रह सौ अंकों का यहाँ पर लिखित परीक्षा होती है। सेकंड स्टेज में यानी mains में कोई भी वस्तुनिष्ठ पेपर नहीं होता है। वस्तुनिष्ठ यहाँ पर होता है prelims में, वस्तुनिष्ठ जिसमें एमसीक्यू पूछे जाते हैं। और mains के बाद तीसरा स्टेज यहाँ पर साक्षात्कार का है, जिसको इंटरव्यू लिखा गया है। कुछ स्टेट पीसीएस इसको पर्सनैलिटी टेस्ट लिखते हैं। तो साक्षात्कार यहाँ पर दो सौ अंकों का होगा, तो सत्रह सौ अंकों में से आप जो भी अंक स्कोर करेंगे, और UKPSC में एक बात अच्छी है कि जब भी रिजल्ट आता है तो पूरी आपकी मार्कशीट भी आती है, तो आप मार्कशीट में जितने अंक यहाँ पे स्कोर करेंगे, जो अलग अलग पोस्ट का जो कट ऑफ होगा अगर उसको क्लियर करेंगे तो आप उनमें से डिक्लेयर्ड पोस्ट में से आपको एक पोस्ट मिलेगी UKPSC में। आपको बता दिया जाए प्रारंभिक परीक्षा में जो है निगेटिव मार्किंग वन फोर्थ है, ठीक है। वन फोर्थ का मतलब ये होता है सिंपली कि अगर आप चार प्रश्न गलत करते हैं, गलत अटेम्प्ट करते हैं, तो आपका एक सही वाला अंक काट लिया जाता है। अगर कोई प्रश्न हल नहीं करते हैं तो उसका निगेटिव नहीं होता है, ठीक है। मतलब आपने गलत प्रश्न अगर चार अटेम्प्ट करें तो एक सही वाला जो होगा उससे अंक कट जाता है, सिंपल। बाकी कुछ बेसिक बातें लिखी हुई हैं कि छठवीं परीक्षा होती है prelims की, अंक मुख्य परीक्षा साक्षात्कार में नहीं जोड़ते हैं prelims वाले, वो एक तरीके से स्क्रीन टेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट होता है, क्योंकि इतने सारे लोगों की मुख्य परीक्षा आयोग कभी भी नहीं कराता है। कोई भी स्टेट पीसीएस पाँच छः लाख लोगों की लिखित परीक्षा कभी नहीं कराता है, वो लिमिटेड संख्या रखी जाती है, जिससे जो है मतलब एटलीस्ट जिन जो लोग मतलब वर्थ हैं mains लिखने के उन्हीं को बुलाया जाए। तो स्क्रीनिंग टेस्ट यहाँ पर जो एमसीक्यू बेस्ड होता है उसमें पता लगा लिया जाता है कि आपको आधारभूत समझ है कि नहीं। प्रारंभिक परीक्षा में जो वस्तुनिष्ठ प्रकार की होगी उसमें दो प्रश्न पत्र होंगे और दोनों में ही, या, यानी कि जीएस वाले में और सी सैट वाले में दोनों में निगेटिव मार्किंग है, ध्यान रखिएगा। कुछ लोगों को कंफ्यूजन रहता है क्या जीएटी में निगेटिव मार्किंग है, तो हाँ जी, जीएटी में भी निगेटिव मार्किंग इसमें होती है। मतलब चार प्रश्न अगर गलत हुए आपके तो एक सही वाले से कट जाता है नंबर। अब कितनी पोस्ट वगैरह आएंगी, फॉर्म कब से भरे जाएंगे, ये हमको पता चलेगा जब ऑफिशियल नोटिस आएगा। एग्जाम के पचास दिवस से कम बच रहे हैं, एक हफ्ते बाद, तो हम ऐसा मान सकते हैं कि इसी मंथ, मई मंथ में नोटिस आ जाना चाहिए। अगर पेपर दो जुलाई कंडक्ट होना है तो इस मंथ नोटिस आ जाना चाहिए हर हाल में।
अब हम cutoff की बात कर लेना। cutoff यहाँ पर आप सिर्फ prelims 2021 का देखिएगा, जिसका पेपर अप्रैल 2022 में हुआ था। cutoff यहाँ पर चौरानवे दशमलव शून्य एक गया था। यहाँ पर दो मतलब डेसिमल प्लेसेस तक cutoff जाता है। और ये ये जो है ऐसा स्टेट पीसेस जिसमें इवन ज़ीरो पॉइंट वन से भी कुछ लोगों ने अपना cutoff मिस किया था, इसके बारे में हमने वीडियो बनाया था। तो पेपर भले ही आपको सरल लगे देखने में, लेकिन कई बार जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं बड़ी कठिन होती हैं और आप ज़ीरो पॉइंट वन से भी cutoff मिस कर सकते हैं। हमारे पेड ग्रुप के सदस्यों में से यूपीपीएससी में 2021 में अच्छी खासी रैंक पर लोग फाइनली सिलेक्ट हुए, लेकिन ये 2021 वाला prelims अनफॉर्चुनेटली हमारे कैंडिडेट नहीं निकाल पाए थे। ये मैं आपको कन्वे करना चाहता हूँ कि पेपर को कभी भी हल्के में नहीं लेना है। स्टेट पीसीएस आप कोई भी दें, आप कंपेयर कर सकते हैं एक स्टेट पीसीएस को दूसरे स्टेट पीसीएस के पेपर से, लेकिन कोई भी स्टेट पीसीएस अपने आप में कमतर नहीं होता है। सबका अपना अपना लेवल है और वो अपने को मेंटेन करके चलते हैं। हमको तैयारी में जब भी कोई स्टेट पीसीएस का पेपर दें, आपको उतनी उतना ही सम्मान देना है हर स्टेट पीसीएस के syllabus को। 2023 के लिए टारगेट कम से कम आपको 105 सही अंकों का करना है आने के बाद, ठीक है। फाइनली निगेटिव मार्किंग हटाने के बाद आपको 105 सही क्वेश्चन का टारगेट रखना है, क्योंकि एक क्वेश्चन एक ही नंबर का, तो 105 क्वेश्चन या 105 नंबर आप कह सकते हैं 150 में से। सबसे पहले syllabus को पढ़ना है। syllabus मैं अभी आपको रीड करके उसका जो है ब्रीफ दे दूंगा। syllabus आप जो पेड ग्रुप मेंबर में आ चुके हैं, मतलब पेड ग्रुप हमारे सदस्य बन चुके हैं, आपको कोई टेंशन लेने नहीं लेना है syllabus के बारे में। syllabus में जो भी पॉइंट लिखा हुआ है सभी जो है नोट्स में कवर करा दिया गया है, कोई भी पॉइंट छोड़ा नहीं गया है। किसी पॉइंट से संबंधित सारे तथ्य कवर करा दिए गए हैं जो जरूरी होते हैं आपके एग्जाम में, जो पूछे जा सकते हैं। अगर कोई तथ्य बाई चांस रह भी जाता है तो उसको PAID GRPS में करा दिया गया होगा। और इतने ऑप्टिमम जो है आपके तथ्य कंप्लीट करा दिए हैं जिससे आप ये टारगेट अचीव कर सकें, ठीक है। इस धरती का कोई भी इंस्टीट्यूट ये क्लेम नहीं कर सकता कि वो किसी भी स्टेट पीसीएस में सारे के सारे क्वेश्चंस कैंडिडेट के अटेम्प्ट करवा सकता है। ऐसा कोई नहीं कर सकता, ना study for civil services institute कर सकता है, ना दुनिया कोई इंस्टीट्यूट जो ये कहते हैं कि आप स्टेट पीसीएस में पूरे डेढ़ सौ ले आएंगे, क्योंकि ऐसा करना जरूरी भी नहीं है, ठीक है। कोई आपको पद्म पुरस्कार नहीं दे देता है सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का या सारे सही क्वेश्चन करने का, आपको cutoff क्लियर करना है और ये एक स्क्रीनिंग परीक्षा है, उसी को देख करके हम चलेंगे। जो हमने यहाँ पर मैक्सिमम टारगेट आपका सेट किया है, आप उसको अचीव कर सकते हैं हमारे दिए हुए कंटेंट को पढ़ करके। ऑफिशियल syllabus के ब्रीफ मैं देने जा रहा हूँ, लेकिन आप ये समझिए कि अगर आप पेड ग्रुप में हैं, आपको कोई टेंशन नहीं लेना है कि इस बिंदु को मैं कैसे तैयार करूँगा, इससे संबंधित फैक्ट कहाँ से पढ़ूँ, आपको बिल्कुल नहीं टेंशन लेना है। जो study for civil services ने यूनिट वाइज नोट्स दिए हैं उसमें सारे फैक्ट ऑलरेडी आपके कवर करा दिए गए हैं। UKPSC का syllabus अगर आप पहली बार रीड करेंगे तो निश्चित तौर पर घबरा जाने वाले हैं। अट्ठाईस से उनतीस पेज में इसको लिखा गया है और किसी भी स्टेट पीसीएस से बड़ा syllabus, वॉल्यूम वाला syllabus आपको प्रतीत होगा, लेकिन है नहीं। लिखने का तरीका कुछ ऐसा है, इसको छः यूनिट में डिवाइड किया गया है आयोग के द्वारा और इसमें टॉपिक लिखने के साथ साथ सब टॉपिक भी लिखे हैं और सब टॉपिक की भी व्याख्या की गई है कि ये क्या पूछेंगे, कौन कौन से चैप्टर से क्वेश्चन होंगे। इस तरीके का syllabus जैसे आपको बड़ा लग रहा है, जैसे हरियाणा पीसीएस में, यूपीपीएससी में और बिहार पीसीएस में, अन्य स्टेट पीसीएस में क्या करते हैं, भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन इतना लिख देते हैं, ठीक है, ख़त्म। अब इसमें क्या है, इसमें उन्होंने व्याख्या दी है कि इसमें कौन कौन से सब टॉपिक्स होंगे, सब टॉपिक्स में से कौन कौन से माइनर टॉपिक होंगे उससे कौन कौन से फैक्ट बस इन्हें लिख दिया है कि कौन कौन से आएंगे, वो खाली पेपर में देखने को मिलेगा आपको। हालांकि ये काफ़ी कुछ हेल्प भी करता है, ऐसा सभी स्टेट पीसीएस को करना चाहिए। टॉपिक्स इसमें लिख करके दिए जाते हैं कि कौन कौन से टॉपिक से ये पूछेंगे प्रश्न। यूनिट वन में दिया है भारत का इतिहास, संस्कृति, राष्ट्रीय आंदोलन, इतना ही लिखा रहता है बाकी स्टेट पीसेस में। इसमें इन्होंने लिखा है कि प्रागैतिहासिक काल आएगा, मौर्य साम्राज्य आएगा, गुप्त साम्राज्य आएगा, उत्तर गुप्त काल भी आएगा, इस्लाम का आगमन भी आएगा, मुगल साम्राज्य भी आएगा, यूरोपियों का आगमन भी आएगा। उन्नीसवीं सदी के सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन, अन्य पहलू भारत के वाइसराय से जैसे सवाल आता है, भारत के गवर्नर जनरल वाइसराय से हर बार एक सवाल आता है UKPSC में। जैसे पिछली बार क्या आया था, फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन के बारे में आया था, आपने अगर पेपर दिया होगा तो याद होगा। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी के गैर आदिवासी जातीय किसान आंदोलन और अठारह सौ अट्ठावन की प्रशासनिक सामाजिक और न्यायिक प्रणालियाँ, इसमें शिक्षा, न्यायिक सुधार संबंधी अन्य पहलू जरूरी हैं। राष्ट्रीय आंदोलन का उदय, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का उद्गम कैसे हुआ, उदारवादी अतिवादी दल के विभिन्न नेता कौन कौन से हैं, बंगाल का विभाजन 1905, स्वदेशी आंदोलन, मुस्लिम लीग की स्थापना, सूरत स्प्लिट 1907, मोंटी मिल्लो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1919, होम रूल आंदोलन, लखनऊ समझौता, ये सब जो आ, किसी मॉडर्न हिस्ट्री की बुक में जो इंडेक्स में चैप्टर्स लिखे होते हैं सब इन्होंने लिख के दे दिया है। अब इसमें यह है कि जिन चैप्टर्स के नाम लिखे गए हैं उस पर ज़्यादा हम फोकस करेंगे, ऐसा होता है। जो स्टूडेंट्स पेड ग्रुप में आपको कोई टेंशन ले लेना है, जितना भी यहाँ पर टॉपिक्स या सब टॉपिक्स लिखे हैं सब हमने नोट्स में कवर करा दिए हैं, और जो नहीं है वो नहीं कवर कराए हैं। जैसे बहमनी वंश वगैरह आपके में नहीं है तो उसको नहीं कराया है। हालांकि अन्य पहलू जहाँ पर भी लिखा रहता है तो उसमें सिलेबस का दायरा बढ़ जाता है, ठीक है। अन्य पहलू बड़ा अवराहत शब्द है, अगर इसमें संबंधित अन्य पहलू कह रहे हैं तो कुछ चीज़ें और भी इंक्लूड कर सकते हैं, लिखे हुए के अलावा भी आप उनको क्लेम नहीं कर सकते या फिर आप उनको क्वेश्चन नहीं कर सकते। यूनिट वन में भारत का इतिहास, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन तो है ही, इसमें uttarakhand का इतिहास संस्कृति भी जोड़ दिया, प्रागैतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल, प्राचीन जनजातियां, कुणिंद यौधेय वंश, कार्तिकेयपुर राजवंश, कर्तुरी राजवंश, गढ़वाल का परमार, कुमाऊं का चंद राजवंश, गोरखा आक्रमण शासन, ब्रिटिश शासन, टिहरी रियासत, uttarakhand स्वतंत्रता संघर्ष, uttarakhand भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में uttarakhand या uttarakhand से संबंधित व्यक्तियों का योगदान, uttarakhand के जन आंदोलन कौन कौन से थे, जैसे डोला पालकी बहुत पूछा जाता है, संबंधित अन्य पहलू। आ जाएंगे हम लोग यूनिट टू पर। यूनिट टू में इसमें कह रहे हैं भारत और विश्व का भूगोल। भारत विश्व के भूगोल में कुछ स्पेशल नहीं है, जितने भी चैप्टर्स एनसीईआरटी में स्टैंडर्ड बुक पे लिखे होते हैं वही यहाँ पे लिखे हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे जो है पशुपालन पशु संसाधन लिखा है तो उसमें से क्वेश्चन आते हैं। अभी रिसेंट में जो पेपर्स हुए हैं UKPSC के द्वारा कनिष्ठ सहायक वगैरह के, फॉरेस्टर के, उसमें भी इन्हीं सब टॉपिक्स में से प्रश्न पूछे गए हैं। अभी मैं वो पेपर्स भी दिखा दूंगा आपको, तो लेटेस्ट ट्रेंड का अंदाजा आपको लग जाएगा। तो यूनिट टू में भारत का भूगोल, विश्व का भूगोल तो है ही, इसमें राज्य का भूगोल भी है, uttarakhand का भूगोल भी हमको यहाँ पर कवर करना है। जैसे भौगोलिक अवस्थिति, भू आकृति, संरचना, जलवायु, जल प्रवाह तंत्र, सिंचाई, मुख्य नगर, पर्यटन स्थल, जनसंख्या, इसमें सेंसस इंक्लूड कर लीजिए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, परिवहन तंत्र, ऊर्जा संसाधन, बांध, थर्मल पावर प्लांट, ठीक है, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट अगर हैं, इन सबकी लिस्ट तैयार करनी पड़ेगी। औद्योगिक विकास, प्राकृतिक आपदाएं अन्य पहलू, प्राकृतिक आपदाएं अन्य पहलू से हमेशा सवाल आता है, कौन सा भूकंप जो है किस साल में आया, ये काफ़ी पूछते हैं इसमें। यूनिट तीन में संसदीय प्रणाली, गठबंधन की राजनीति, क्षेत्रवाद, जातिवाद, ये सब लिखा हुआ है। भारतीय राज्य व्यवस्था में इन्होंने तीन चार तरीके से डिवाइड किया। सबसे पहले भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय राज्य व्यवस्था में राष्ट्रीय, यूनिट थ्री काफ़ी बड़ा है, तो भारतीय अर्थव्यवस्था राज्य व्यवस्था में राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था सबसे पहले, इसमें है आपके सोलह बिंदु। फिर अंतर्राष्ट्रीय राज्य व्यवस्था में इसमें इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है बेसिकली, ठीक है, इन इन सब की लिस्ट और इन सबसे संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट सब हमने कवर करा दिए हैं, कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। फिर इसी पार्ट में भारत का संविधान इंक्लूड कर दिया है। भारत के संविधान में यहाँ पर बारह बिंदु हैं और भारतीय राजनीति में शामिल कर लिए गए हैं यहाँ पर चौदह बिंदु। पंचायती राज अलग से है, पंचायती राज सब टॉपिक पे पाँच बिंदु तैयार करने हैं। लोक नीति में यहाँ पर आपको छः बिंदु तैयार करने हैं। अधिकार संबंधित मुद्दे यानी राइट्स इशू में चार बिंदु यहाँ पे तैयार करने हैं। साथ ही साथ uttarakhand की राज्य व्यवस्था भी तैयार करती हैं। इसमें राज्यपाल, विधायिका, मुख्यमंत्री, केंद्र राज्य संबंध, लोक सेवाएं, लोक सेवा आयोग, लेखा परीक्षण, महान्यायवादी, उच्च न्यायालय, अधिकार क्षेत्र, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति संबंधित प्रावधान, राजभाषा, विशेष राज्य के चयन के मापदंड क्या थे, क्यों विशेष राज्य uttarakhand बना, किस वर्ष बना, जैसे uttarakhand को विशेष राज्य का दर्जा कब दिया गया था, किस कमेटी के रिकमेंडेशन से, ये सब जरूर पूछ सकते हैं, ठीक है। इसके बाद राजनीतिक दल कौन कौन से रजिस्टर्ड हैं, स्टेट पार्टीज uttarakhand की कौन कौन सी हैं, निर्वाचन, सुशासन, भ्रष्टाचार निवारण, लोकायुक्त, सिटीजन चार्टर, ई गवर्नेंस, सूचना का अधिकार, समाधान योजना, ये सब अन्य पहलू इसमें शामिल हैं। तो इसमें गवर्नमेंट स्कीम भी कवर करेंगे हम लोग स्टैटिक वाली, और बाकी सब चीज़ें लिस्टिंग वगैरह इसमें काफ़ी तैयार करनी होती हैं, वो सब आपको ग्रुप में मिलेगा। यूनिट फोर यहाँ पर आर्थिक और सामाजिक विकास है। इसमें भारत में आर्थिक सुधार, उदारीकरण, निजीकरण, वैश्वीकरण यानी कि एलपीजी, इसके बाद प्रत्यक्ष विदेशी निवेश, एचडीआई, मानव विकास सूचकांक जैसे दो हज़ार अब, अब 2022 वाला सितंबर में आ गया था, उसमें इंडिया की रैंक पूछ लेंगे, ठीक है। ये सब चीज़ें, जनगणना एवं भारत की जनसंख्या की मुख्य विशेषताएं, केंद्रीय बजट की मुख्य विशेषताएं, काफ़ी सारे क्वेश्चन इससे आते हैं पॉइंट, पॉइंट नंबर फाइव से। प्लानिंग इन इंडिया, राष्ट्रीय विकास बोर्ड, राष्ट्रीय आय, नेशनल इनकम, इन सबसे क्वेश्चन एक एक आते हैं। भारतीय कृषि से संबंधित क्वेश्चन आते हैं, जिससे हरित क्रांति एक पेट टॉपिक है, खाद्य सुरक्षा जैसे खाद्य सुरक्षा अधिनियम, फूड सिक्योरिटी एक्ट, भारतीय वित्त, बीमा क्षेत्र, बीमा क्षेत्र की भारत की पहली कंपनी कौन सी है, ठीक है। अवधारणाएं इसमें व्यावर्ती बाज, स्वीट शेयर, हवाला, इन सबका अर्थ क्या होता है, गिल्ट एंड बाजार, काला बाजार क्या होता है, काला धन क्या होता है, व्यावर्ती योजना क्या है, हवाला में कौन कौन से ट्रांजेक्शन आते हैं, क्या उसको कंटेन करने के लिए भारत में क्या क्या प्रोविज़न बनाए गए हैं हवाला के लिए, ये सब चीज़ें आपको तथ्य तैयार करने पड़ेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना भूल गया, शुरुआत बता देना चाहिए था, जितने भी यहाँ पे पॉइंट लिखे हुए हैं ना, इनकी पॉइंट वाइज आपके ग्रुप में क्विज चल रही है। मतलब जैसे ये आपकी अवधारणाएं हैं तो इससे संबंधित जितने भी फैक्ट हो सकते हैं उनको क्विज में कराया जा रहा है एक करके, ठीक है। अगर बीमा क्षेत्र कर संरचना है तो उससे संबंध में भी यहाँ पे क्वेश्चन कराए जा रहे हैं आपके ग्रुप में। कोई भी आप ले लीजिए, राष्ट्रीय आय, राष्ट्रीय विकास परिषद, योजनागत विकास, ठीक है, भारत की अर्थव्यवस्था की मुख्य विशेषताएं, इस सबसे संबंध में क्विज कराई जा रही है लगातार।
यूनिट नंबर पाँच सामान्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी है, इसमें भी सब टॉपिक्स हैं जैसे विज्ञान प्रौद्योगिकी। तो देखिए समसामयिकी लिखा हुआ है, मतलब इसमें भी करंट अफेयर संबंधित प्रश्न ज़्यादा होंगे। विज्ञान कांग्रेस सम्मेलन वगैरह लेटेस्ट कहाँ हुआ, सौर प्रौद्योगिकी में भारत का स्थान क्या है, सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में क्या क्या हमारे पंचामृत पहल थे, ये सब चीज़ें इसमें पूछी जाएंगी। मतलब इसमें पहले ही कह दिया कि ये पहला जो सब टॉपिक है ये करंट अफेयर से लिंक्ड होकर के ज़्यादा रहेगा, ठीक। इसके बाद पारिस्थितिकी और पर्यावरण, इसमें स्टैटिक चीज़ें पूछी जाती हैं, जो डेफिनेशंस वगैरह होती हैं। वनस्पति, उनका वर्गीकरण, कृषि फसलों का उत्पादन, उनके क्षेत्रीय वितरण, कृषि समस्याएं, कृषि विविधता, ये सब। प्राकृतिक संसाधन, मृदा, जल, वायु, वन, घास भूमि, जैसे घास भूमि से क्वेश्चन आते हैं हमेशा कि स्टेपी घास भूमि कहाँ पाई जाएगी, सवाना कहाँ पाई जाएगी, ये सब। पर्यावरणीय संकट, जल, मृदा, वायु, अंतरिक्ष प्रदूषण नियम, अधिनियम, भूमंडलीय उष्णता, ये सब। भूमंडलीय जलवायु परिवर्तन कारण और प्रभाव क्या है, सुदूर संवेदन की अवधारणा और जीआईएस अनुप्रयोग, मौसम अनु अनुपूर्वानुमान, स्प्रेडशीट, विस्तारण का अनुप्रयोग और आधार आंकड़ों का अनुप्रयोग। भौतिकी में फिजिकल और फिजिक, फिजिकल साइंस इसमें लिखा हुआ है, इसमें साइबर अधिनियम के मूलभूत तत्व आदि, पीसी का अनुप्रयोग, जो हम कंप्यूटर कह देते हैं ना कि कंप्यूटर से प्रश्न है, वो एक्चुअली ये साइंस का ही पार्ट है इसमें यूनिट नंबर फाइव में। लॉजिक गेट्स, इसमें जैसे लॉजिक गेट से लास्ट ईयर प्रश्न आए थे अप्रैल 2022 वाले पेपर में। बुलियन बीज गणित और कंप्यूटर लैंग्वेजेस से हमेशा प्रश्न आते हैं, ब्राउज़र से हमेशा पूछ लेते हैं कि इनमें से ब्राउज़र कौन सा है, ये सब। इसके अलावा कुछ स्टैटिक चीज़ें कि बैटरियाँ, ईंधन सेल, विषाणन, विखंडन, संलयन, विटामिन की जो लिस्ट होती है, विटामिन के कॉमन नेम, विटामिन के सोर्सेस क्या क्या हो सकते हैं, डाइस कौन कौन सी होती हैं, केमिकल कॉस्मेटिक्स, और जो हम आसपास अपने देखते हैं केमिकल तत्व, उनका प्रयोग, पॉलीमर वगैरह की लिस्ट होती है, ठीक है। जैसे एक बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर भी होता है, उसका नाम जैसे पूछ सकते हैं। तो ये सब जो फैक्ट फैक्ट हमको कवर करने हैं, वो सारे फैक्ट आपको study for civil service notes के फॉर्म में देगा और कुछ फॉर्म में भी आपका कराई जाएंगी ये सब चीज़ें। यांत्रिकी पदार्थ की समान विशेषताएं, तरंग, गति, ध्वनि, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक तरंगे, ऊष्मा, प्रकाश, चुंबकत्व, खगोल विद्या, अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी, लाइफ साइंसेस में इसमें भूमंडलीय उष्णता, जलवायु परिवर्तन, टीके, जैव उत्पाद, अतिसूक्ष्म प्रौद्योगिकी जैसे नैनो टेक्नोलॉजी में जो हम स्टडी करते हैं तो उसमें पार्टिकल्स का साइज़ कितना होता है ये पूछ सकते हैं, ठीक है। मैं आपको एग्जांपल देते हुए चल रहा हूँ, बाकी सारे फैक्ट हमने नोट्स में कवर कर लिए हैं, उसको इसी वीडियो में बता पाना संभव नहीं है। जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म इसमें है, वैज्ञानिक परिभाषिक शब्दावली, इसमें भी uttarakhand के प्राकृतिक संसाधन, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जलवायु परिवर्तन आदि उनका योगदान, ये भी इसमें शामिल है। फिर जो पॉइंट नंबर सिक्स है इसमें करंट अफेयर है सिंपली, इसमें तीनों तरीके के करंट अफेयर आपको कवर करना पड़ेगा, राजकीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय महत्व के संपूर्ण घटनाक्रम को आपको इसमें तैयार करना पड़ेगा। यूनिट नंबर सिक्स के लिए कोई टेंशन नहीं, जो study for civil services आपको करंट अफेयर देगा उसमें पूरा यूनिट नंबर सिक्स आपका कवर हो जाता है।
इतना सारा syllabus पढ़ने के बाद कई सारे लोग दुविधा में आ जाते हैं। मैं आपकी दुविधा दूर करने का प्रयास करता हूँ। ये हरियाणा पीसीएस का syllabus है। हरियाणा पीसीएस 2023 की जो वैकेंसी आई है उसका syllabus है, उसका पेपर भी होने वाला है जल्द। ये syllabus है, एक पैराग्राफ में syllabus लिखा गया है, जस्ट इन वन पैराग्राफ, ठीक है। ये syllabus है हरियाणा पीसीएस का। और इसके आप प्रश्न देख लीजिए, प्रश्न देखिए, इसके छः स्टेटमेंट हैं, इसमें किसी में पाँच हैं। ये लिस्ट वन लिस्ट टू, अब खैर UKPSC भी ये पूछने लग गया है। इसमें आप देखिए किस किस तरीके के क्वेश्चन है। इसमें एक अगर गवर्नमेंट स्कीम भी पूछी तो उसमें चार चार पाँच पाँच स्टेटमेंट भर रखे हैं। इस तरीके के प्रश्न इसमें आए हैं। तो कभी भी ये अंदाज़ा नहीं लगाना चाहिए कि syllabus कैसा लिखा हुआ है। syllabus में एक बार एक पैराग्राफ का है, लेकिन क्वेश्चन का लेवल देखिए, क्वेश्चन ही कई सारे एक एक पैराग्राफ के हैं इसमें। तो ऐसे ही यूपीपीएससी में भी एक पेज में syllabus लिख करके दिया जाता है, लेकिन उसके प्रश्न देखिए आप, कई बार प्रश्न जो है चार स्टेटमेंट वाले होते हैं, पांच स्टेटमेंट वाले। UKPSC में एक तरीके के प्रश्न बनते हैं जैसे पहले यूपीएससी में आया करते थे, इस तरीके के। इस तरीके के प्रश्न आते हैं, अभिकथन दिया होता है और कारण दिया होता है। ये प्योरली एनालिटिकल सवाल होते हैं, इसको किसी भी तरीके से फैक्ट याद करके नहीं सॉल्व किया जा सकता और हर एग्जाम में पाँच तो होते ही, चार पाँच। तो इस तरीके के प्रश्न होते हैं और यूपीपीएससी में भी एक पेज में syllabus लिख करके दिया जाता है। वहीं अगर हम आपके UKPSC की बात कर लें तो UKPSC में ऐसे वन लाइनर प्रश्नों की संख्या ज़्यादा होती है। वन लाइनर प्रश्न ऐसा नहीं कि किसी स्टेट पीसीएस में नहीं आते हैं, लेकिन उनकी संख्या धीरे धीरे कम होती जा रही है। रिसेंट pattern में भी UKPSC जो है इसी प्रकार के प्रश्न पूछता है, तो इसका मतलब एक क्वेश्चन में आपसे एक ही दो इन्फॉर्मेशन पूछी जाती है। ये इस तरीके के क्वेश्चन 2022 से पूछना शुरू किया है UKPSC ने, ये मैचिंग वाले, ये भी बहुत कोई कठिन नहीं सवाल था, ठीक है। हमारे नोट्स में आपको ऐसे प्रश्न सॉल्व करने के लिए बाकायदा आपको लिस्ट दी हुई है, उन्हीं लिस्ट में से आपको बहुत सारे प्रश्न अपने अपने एग्जाम में देखने को मिलेंगे, आप खुद बताइएगा। मेरा कहने का मतलब है कि UKPSC ने भले ही इतना सब कुछ लिख के दे दिया, लेकिन वो पूछेगा छोटी छोटी चीज़ें। जैसे यूनिट सिक्स में उन्होंने लिखा है कि पुरस्कार आपको पता होना चाहिए, तो उसने पुलित्जर पुरस्कार पूछा है, ये आपको हमारे करंट अफेयर में मिल जाता है। उसमें महत्वपूर्ण दिवस के बारे में लिखा है तो ओजोन दिवस इसमें पूछा है, ये आपको हमारे करंट अफेयर में मिल जाता है। इसका आंसर सी है वैसे। तो जितना भी करंट अफेयर हो, चाहे जीएस के प्रश्न हो, सब आपको हमारे कंटेंट में से मिल जाएंगे। 120 प्रश्न मैंने आपको बताया, लास्ट ईयर हमारे नोट से आए थे, हमारे क्विज से आए थे, और इस बार भी हमारा प्रयास है कि इसी के आसपास हमारे प्रश्न जो है आए, इससे भी ज़्यादा आए, जिससे आप मैक्सिमम अपना स्कोर कर सकें और cutoff को निश्चित तौर पर क्लियर कर सकें। UKPSC के कैलेंडर में इस, इस साल काफ़ी परीक्षाएं होनी थी। ये आपका फॉरेस्ट गार्ड का पेपर है, इसमें देखिए पूछा है, syllabus के पॉइंट काफ़ी सिमिलर थे, इस वजह से मैं इसको लाया हूँ, ठीक है। तो इसमें देखिए प्रथम गरीबी निवारण कार्यक्रम इनमें से कौन सा था, तो ये सारे कार्यक्रम के वर्ष वगैरह हमने आपको लिख के दिए हैं। इसमें एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम सबसे पहले आया था उन्नीस सौ अठहत्तर में, बाकी बाद में आए थे। करंट अफेयर में सार्क शिखर सम्मेलन प्रस्तावित है इस्लामाबाद में होना, ठीक है। इसमें तुर्की में जो शक्तिशाली भूकंप आया था जिसके लिए भारत ने ऑपरेशन दोस्त चलाया है, उसकी तीव्रता थी 7.8। और अंडर 19 महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप पहली बार हुआ है जिसको भारत ने जीता है, तो वो उसका फाइनल कहाँ पे खेला गया था? पोर्टेस्ट्रूम में, साउथ अफ्रीका में, ऑप्शन नंबर ए। भारत की जो टी ट्वेंटी की थीम है वसुधैव कुटुंबकम या फिर वन अर्थ वन फैमिली।
एक पृथ्वी एक परिवार भी यहाँ पर दिया होता तो वो भी सही होता। तो इस तरीके से फैक्चुअल चीज़ें आपसे ज़्यादा पूछते हैं UKPSC के पेपर्स में। बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में निम्नलिखित में से कौन सी जगह संबंधित नहीं? तो नागपुर में टेस्ट मैच हुआ, दिल्ली में हुआ, अहमदाबाद में हुआ और आपका इंदौर में हुआ था, मुंबई में नहीं हुआ था। तो इस तरीके से यहाँ पर सी सही है। सबसे फास्टेस्ट मेमोरी कैश मेमोरी है, ऐसे सारे तथ्य आपको मिल जाएंगे हमारे कंटेंट में। ब्राउजर वेब पेजेस दिखाने का काम करता है, प्रिंट कैसे करते हैं, क्या कमांड है। स्मार्ट सिटी मिशन की शुरुआत कब हुई थी? जून 2015 में। Uttarakhand में कितनी स्मार्ट सिटी हैं, हैं भी कि नहीं, ये सब उसमें बताया है। मॉनेटरी पॉलिसी हमेशा आरबीआई के द्वारा आती है, ये भी हमने सब नोट्स में दिया है। ये सारे आपको मिल जाएंगे कि जो है इमेज कहाँ पे बनती है, रेटिना पर बनती है, सारे फैक्ट आपको मिल जाएंगे इसमें। जो जो निर्माण इन मुगल शासकों ने नहीं किए या किए हैं वो सब मिल जाएंगे। सूर्यसेन संबंधित हैं शस्त्रागार डा, डाके से। मत विलास प्रहसन की रचना किसने की थी, अभी दिया हुआ है नोट्स में। तो आप देखेंगे सब फैक्चुअल चीज़ों पर यहाँ पर फोकस किया जा रहा है। सुंदरबन जो है मैंग्रोव से संबंधित है, बैलाडीला लौह अयस्क की खान है। अब जैसे बैलाडीला जो है कि स्टेट में ये पूछ सकते हैं, ठीक है। इसमें सार्वजनिक उपक्रमों की समिति में सदस्य कहाँ कहाँ से होते हैं, पंद्रह लोकसभा से, सात राज्यसभा से। आर्टिकल नंबर वन पूछा है इसमें, मूल अधिकार इसमें सूचना का अधिकार है। स्थानीय मेलों पर कर जो है ग्राम पंचायत लगाता है। और धुआंधार जलप्रपात जो है ये नर्मदा पर है मध्य प्रदेश में। ये जो लेटेस्ट एन एफ एच एस के आंकड़े हैं ये सब हमने आपको करवा दिए हैं। बाकी इन पेपर्स में Uttarakhand से संबंधित विविध जानकारियाँ जो है ये आपको क्विज में करा दी जाएंगी, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। जितने भी करंट अफेयर के प्रश्न, जीके के प्रश्न जो जरूरी हैं आपके UKPSC के लिए रेलिवेंट हो सकते हैं, वो सब आपको क्विज में करा दिए जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पर देखेंगे कि मैंने आपको बताया था कि इवॉल्विंग ट्रेंड क्या है, इस तरीके का देखिए एक प्रश्न इसमें देखा गया है मल्टीपल स्टेटमेंट वाला। मल्टीपल स्टेटमेंट वाले प्रश्नों के लिए भी आपको तैयार रहना पड़ेगा और उसके लिए जितना नोट्स में दिया गया है उसका लगातार रिवीजन करना जरूरी है। ये आपका मार्च मंथ का पेपर है, कनिष्ठ सहायक का ये पेपर है। इसमें भी syllabus काफ़ी हद तक मिलता जुलता रहता है। तो इसमें भी आप देखिए फैक्चुअल सवालों की संख्या ज़्यादा है, ठीक है। एक आधे कॉन्सेप्चुअल सवाल भी हैं, जैसे इसमें मुगल अर्थव्यवस्था से संबंधित सवाल पूछा है कि अस्थायी रूप से प्रशासित जागीर भूमि को क्या कहा जाता था, तो इसको कहा जाता था पायबाकी या पायबाकी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। बाकी सनसेट लॉ स्थायी व्यवस्था है, परमानेंट सेटलमेंट है या फिर जमींदारी है। एक धर्म एक जाति एक मानवता नारायण गुरु का संदर्भ था। कोमाता गमारू जहाज था, जापानी जहाज था, ठीक है। वित्तीय विकेंद्रीकरण मैंने बताया कि क्वेश्चन कई बार थोड़े से रिपीट भी होते हैं, तो ये अप्रैल मंथ 2022 में तीन तारीख को जो UKPSC अपर का पेपर हुआ था उसमें का ये सवाल है, ठीक है। इस वजह से इस पेपर के सारे प्रश्न हम आपको क्विज में करा देंगे। और वैसे मैं यहाँ पर शो कर ही दे रहा हूँ जो ज़रूरी वाले हैं। अब देखिए बजट से बजट दिया हुआ है ना आपके syllabus में, बजट से क्या पूछा है कि जो सात प्राथमिकता जिनको सप्तऋषि कहा गया है इनमें से कौन सा शामिल नहीं है, तो इसमें हरित विकास, इसमें महिला सशक्तिकरण नहीं शामिल है, ठीक है। भूकंप से प्रभावित तुर्की की मदद करने के लिए भारत ने क्या भेजा था? ऑपरेशन दोस्त भेजा था। दूसरे पेपर में क्या पूछा कि मैं कितने मैग्नीट्यूड का भूकंप आया था। वीर गार्जियन या धर्म गार्जियन भारत हमेशा जापान के साथ करता है, option number B. Artificial intelligence service जो गूगल ने शुरू की है उसका नाम बार्ड है।
और सभी फैक्चुअल सवाल यहाँ पे हैं। बाकी uttarakhand का ये पूछा गया, uttarakhand की जानकारी है, इसको हम आपकी क्विज में करा देंगे क्वेश्चन फॉर्म में। तो समरी ये है कि ऑफिशियल syllabus में लिखे हुए सारे पॉइंट्स के सारे जरूरी फैक्ट को मटेरियल में कवर कर लिया गया है। आपका काम है डेली पाँच छः घंटे उसका रिवीजन करना, और किस तरीके से रिवीजन करना है वो भी वीडियो के अंतिम हिस्से में बता दिया जाएगा। topic wise questions देख लेते हैं। topic wise questions में हिस्ट्री के यहाँ पर तेईस, हिस्ट्री के सत्रह, हिस्ट्री यहाँ पर एंशिएंट और मेडिवल हिस्ट्री मानिए, और इंडियन नेशनल मूवमेंट के छः प्रश्न, तो टोटल हिस्ट्री से तेईस प्रश्न, यूके स्पेशल से इक्कीस प्रश्न, सोलह प्रश्न ज्योग्राफी के और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के नौ प्रश्न, इसके बाद साइंस के बारह प्रश्न, इन्वायरमेंट के दो प्रश्न, पॉलिटी से सत्रह प्रश्न इसमें आए थे, कंप्यूटर जीके से पाँच प्रश्न आए थे, तेरह प्रश्न यहाँ पर थे इकोनॉमी के, सत्ताईस प्रश्न यहाँ पे करंट अफेयर के, दो प्रश्न यहाँ पे कल्चर के थे। अब इससे आपको हेल्प मिलेगी कि प्रायोरिटी क्या सेट करनी है, किस विषय को ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। तो यूनिट नंबर सिक्स को सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है, यानी कि करंट अफेयर को। देन इसके बाद यूके स्पेशल को। यूके स्पेशल का मतलब हर यूनिट में से जितना जितना uttarakhand का हिस्सा है वो है, और फिर हिस्ट्री, फिर नेशनल इंडियन नेशनल मूवमेंट, फिर पॉलिटी, फिर ज्योग्राफी, फिर साइंस, फिर एनवायरनमेंट, फिर इकोनॉमी और फिर कंप्यूटर, और फिर अंत में कल्चर। 85% कंटेंट दे दिया गया है, 15% जो है मई एंड तक आपको दे दिया जाएगा, ये आप ध्यान रखिए, मई एंड तक आपका सारा कंटेंट करा दिया जाएगा, फिर आप जो है फ्रीली रिवीजन कर सकते हैं। जिन लोगों ने ओनली टेस्ट सीरीज़ का ग्रुप ज्वाइन किया है या फिर फुल पेड ग्रुप ज्वाइन किया है, आपको 22 टेस्ट कराए जाएंगे सीरीज़ में। तो बाईस, बारह यहाँ पे सेक्शन वाइज टेस्ट होंगे, 10 यहाँ पे फुल एंड टेस्ट होंगे। सबसे पहले आपके सेक्शन वाइज टेस्ट होंगे, 20 मई शुरू होगा, 31 मई को यहाँ पे फिनिश होगा। उसके बाद आपके फुल एंड टेस्ट होंगे, जैसा डेढ़ सौ प्रश्नों का, डेढ़ सौ अंकों का पेपर आता है ukpsc में, 1 जून से लेकर 19 जून तक इसको करा दिया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी टेस्ट सीरीज होगी। जिन लोगों ने ओनली टेस्ट सीरीज का ग्रुप लिया है, इसी शेड्यूल के हिसाब से रात 9 बजे आपको पीडीएफ फॉर्म में क्वेश्चन पेपर पोस्ट किया जाएगा और फिर आंसर की पोस्ट की जाएगी, ठीक है। ये आपको देख लेना है। अभी सेगमेंट पे हम स्टूडेंट्स द्वारा बार-बार पूछे जाने वाले प्रश्न ले लेते हैं और साथ ही साथ बता भी देंगे इसमें किस तरीके से आपको, अ, कवर करना है। कई सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि इतना सब कुछ कैसे याद होगा। अब मैं आपको बता दूं कि syllabus में कहीं पर भी ये टर्म लिखा है, नहीं लिखा है, कहीं पर भी मेमोराइज या फिर याद करना या कंठस्थ होना चाहिए, ये लिखा ही नहीं है। एग्जाम की डिमांड ही नहीं है। एग्जाम की आपको डिमांड पूरी करना है सिलेक्ट होने के लिए हर स्टेज में। एग्जाम की डिमांड नहीं कि आप याद करें, एग्जाम की डिमांड है कि जो भी पॉइंट 29 पेज में लिखे गए हैं सबकी एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग, बेसिक समझ आपके अंदर हो। बेसिक समझ में से ही वो आपके वन लाइनर क्वेश्चन पुट कर लेंगे और आप उनको सही भी कर ले जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आप कर लेगा। ऐसे ही चीज़ें काम करती हैं स्टेट पीसेस में। हर किसी को सब कुछ याद नहीं होता है क्योंकि याद करना ही नहीं होता है। कभी भी आपसे आयोग नहीं आशा करता है कि आपको हर चीज़ याद हो इतिहास की या फिर किसी भी यूनिट की, अ, भूगोल की, अर्थव्यवस्था की, राज व्यवस्था की या करंट अफेयर की, समसामयिकी की, सब कुछ सबको याद होता ही नहीं है, ना एग्जाम की डिमांड है ये। आपको इन सब चीज़ों की तैयारी करनी है। तैयारी कैसे होती है? तैयारी होती है एक विश्वस्त कंटेंट से, ठीक है, एक इंटेलिजेंट कंटेंट से जो हमने आपको दे दिया है, बॉक्स टिक हो गया यहाँ पे, ठीक है। फिर तैयारी कैसे होती है? तैयारी होती है प्रैक्टिस से।
प्रैक्टिस के लिए हमने आपको चौबीस पच्चीस सौ क्वेश्चन करा के दे दिए हैं, अभी और कराए जाएंगे तो ये बॉक्स टिक हो गया। और फिर एक ज़रूरी चीज़ होती है रिवीजन, या फिर हम लोग इसको लिख सकते हैं मल्टीपल रिवीजन। मल्टीपल रिवीजन का बॉक्स हमने टिक कर सकते हैं। मल्टीपल रिवीजन का बॉक्स जो है स्टूडेंट को ही टिक करना होता है, तभी यहाँ पर जो है अगर तीनों चीज बॉक्स से टिक हो गए तो समझ लीजिए आपका कट ऑफ निकल गया। लेकिन ये सब बातें करना और वीडियो बना देना बड़ा आसान है, लेकिन हमेशा ध्यान रखिए कि एग्जीक्यूशन हमेशा कठिन होता है किसी भी योजना का, लेकिन जो एग्जीक्यूट करता है वो निश्चित तौर पर फल जरूर पाता है। तो आप अगर ऐसे स्टूडेंट बनना चाहते हैं जो हमारे प्लान को, हमारे फुल फुल प्रूफ प्लान को, हमारे ब्लू ब्लू प्रिंट को अगर एग्जीक्यूट कर देना चाहते हैं, उसे अस्तित्व में ले आना चाहते हैं, तो ये स्ट्रैटेजी बिल्कुल आपके लिए है। जो मैंने आपसे पहले ही संकल्प लिया था पाँच घंटे डेली का, अगर आप वो फॉलो कर लेंगे डेली, अगर आपने पाँच छः घंटे निकाल लिए, देखिए मैक्सिमम आप निकाल सकते हैं तो सिक्स आवर्स निकालिए, लेकिन मैं तो कहता हूँ कि अगर आपने पाँच घंटे भी आपसे निकाल लिए अगले तिरपन दिवस के लिए, तो आप बहुत अच्छे पोजीशन पर आ सकते हैं। और अच्छे से आपने जो हमारी चीज़ें हैं उसको फॉलो कर लिया, मल्टीपल टाइम्स रिवाइज़ कर लिया कंटेंट को, प्रैक्टिस कर लिया PAID GRPS से और हमारी टेस्ट सीरीज़ से, तो निश्चित तौर पर cutoff भी क्लियर कर सकते हैं। डेली टेंटेटिव स्टडी प्लान के बारे में कई सारे मेंबर्स हमसे पूछते हैं, तो मेरा कहना है कि अब कोई जब पचास साठ दिवस बनते रहते हैं तो कोई आइडियल प्लान नहीं होता है। आइडियल प्लान आपका टाइम के हिसाब से होता है। छः घंटे यहाँ पर लीजिए आप, और आप ऐसे बना लीजिए कि आप वन थ्री फाइव में यानी कि सप्ताह के पहले तीसरे और पाँचवें दिन, और टू फोर सिक्स में यानी सप्ताह के दूसरे चौथे और छठे दिन किस किस तरीके से क्या स्टडी करने वाले हैं। यहाँ पर तीन यूनिट आप डिवाइड कर लीजिए, थ्री यूनिट, उधर तीन यूनिट डिवाइड कर लीजिए। संडे जो मिलेगा आपको उसमें करना है ताबड़तोड़ रिवीजन। जो आपका पक्ष कमज़ोर है, पॉलिटी आपको कम अच्छी लगती है, कम समझ में आती है, कम सवाल सही कर पाते हैं, तो उसका करेंगे रिवीजन संडे को। और इसमें कोई बहानेबाजी नहीं चलेगी, आपको स्टडी करना है, करना है मतलब करना है। अगले पचास पचपन दिवस आपको सोशल मीडिया से दूर रह के और ऑफलाइन मीडिया से भी दूर रह के, मतलब अपने जो है ऐसे तत्वों से दूर रह के जो आपका समय वेस्ट कर सकते हैं उनसे दूर रह के आपको स्टडी पर फोकस करना होगा। सभी एस्पिरेंट ऐसा करते हैं, कुछ मैं चीज़ नई बताने नहीं जा रहा हूँ। अगर आपने जो है पचास पचपन दिवस इस syllabus के नाम कर दिया तो cutoff की राह काफ़ी आसान हो जाएगी, ठीक है। आप तीन तीन यूनिट जो है डिवाइड कर लीजिए वन थ्री फाइव में, टू फोर सिक्स में, और उसका रिवीजन आप करना शुरू कर दीजिए। इतना ही बेसिक सा डेली प्लान मैं आपको बताऊंगा। डेली छः घंटे आपके निकलने चाहिए, और अगर आपने डेली छः घंटे निकाले तो कोई भी प्लान आपके लिए बेस्ट प्लान है, ये समझिए। अब एक महत्वपूर्ण बात आपको और बताने वाला हूँ कि छः आवर में से जो है वन आवर आपको प्रैक्टिस के लिए जरूर रिजर्व रखना है। प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी होती है, जब भी वस्तुनिष्ठ पेपर आप देंगे प्रैक्टिस का महत्व जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट तक रहता है। आपने कितना पढ़ा, कितना रिवाइज़ किया, उससे भी एक हिस्सा ज़रूरी हो जाता है कि कितने की प्रैक्टिस की। कई बार ऐसा होगा कि आपने syllabus का कोई बिंदु, मतलब जो बिंदु लिखे हैं उनमें से एक नहीं पढ़ा था कुछ भी, लेकिन उसका सवाल सॉल्व कर लिया, वही सवाल परीक्षा में आ गया। ऐसा कई बार का स्टूडेंट्स के साथ हो जाता है। तो ऐसा आपके साथ भी हो सकता है अगर आप सारी चीज़ें फॉलो करेंगे। आपको कंटेंट जो दिया गया उसको आप पूरा पढ़िए। ऐसा हो सकता है कि कोई चीज़ आप नहीं भी पढ़ पाए, अगर आपने सारे हमारे PAID GRPS के सवाल लगा लीजिए तो, लगा लिए तो आप देखेंगे कई सारे सवाल जो आपने लगाए थे डायरेक्टली वही जो है एग्जाम में आ गए हैं। और ऐसा लास्ट ईयर भी हुआ था, आपके साथ भी होगा। इसमें कुछ नया या फिर कुछ भी मैं आपके लिए जो है फेरी टेल नहीं सुना रहा हूँ, ठीक है। ऐसा होता है और ऐसा आपके साथ भी होगा। आपको डेली छः घंटे में से पाँच घंटे स्टडी करना है, एक आवर प्रैक्टिस के लिए यहाँ पर रखिए और अपने आप को पूरी तरीके से syllabus के लिए झोंक दीजिए। अब यही मेरा फाइनल मैसेज है। पेड ग्रुप में स्टडी मटेरियल कैसे देखें वाला वीडियो आप देखिएगा, लेकिन ये लास्ट बात आपको बतानी है कि मेंबर्स अपने डाउट कहाँ पूछेंगे। डाउट के लिए हमारा डिस्कशन ग्रुप होता है, जिन लोगों ने फुल पेड ग्रुप लिया होता है उनको डिस्कशन ग्रुप का सपोर्ट मिलता है। वहाँ पर एडमिन पैनल होता है, आप उनसे डाउट डिस्कशन कर सकते हैं। जो भी आपका डाउट होता है वहाँ पर क्लियर किया जाता है वीडियो के माध्यम से, शॉर्ट वीडियो बना करके, शॉर्ट वॉइस मेमो दे करके, या फिर जो है आपको डायग्राम समझा करके पूरा फैक्ट वहाँ पर क्लियर किया जाता है। अगर आप डिस्कशन ग्रुप में नहीं है तो क्या कर सकते हैं, अगर आप केवल ओनली स्टडी मटेरियल वाले ग्रुप में हैं या फिर टेस्ट सीरीज़ वाले पेड ग्रुप में हैं तो ये नंबर नोट कीजिएगा, वैसे हर पेज पर दिया रहता है। ये ज्ञान सर का पर्सनल व्हाट्सएप नंबर है, इस पर आप केवल और केवल टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से अपना जो है डाउट पूछिएगा। टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से आप जो भी डाउट पूछेंगे उसको विद इन ट्वेंटी फोर आवर वहाँ पर रिजॉल्व करने का प्रयास किया जाता है और आप उसमें पेमेंट प्रूफ वगैरह वहाँ पर शो करेंगे तो और अच्छा रहेगा कि आप फलां पेड ग्रुप के मेंबर हैं study for civil services के और आपको इस पेज में, इस पिक में ये डाउट है, आप वहाँ पर डाउट भेज सकते हैं। हालांकि जिन लोगों ने फुल पेड ग्रुप लिया है वो कहीं नहीं, सिर्फ और सिर्फ अपने डिस्कशन ग्रुप में अपने एडमिन से डाउट पूछिएगा जहाँ पर आपको जोड़ा गया होगा। फुल पेड ग्रुप जिन लोगों ने लिया है उन्हीं को डिस्कशन ग्रुप से जोड़ा जाता है।